nifty में ये जो स्ट्रक्चर बन चुका है, क्या यह शूटिंग स्टार स्ट्रक्चर है और क्या यहाँ से क्रैश स्टार्ट हो सकता है, तो हमें क्या करना चाहिए, ये सभी बातें इस वीडियो में सीखने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं bank nifty का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने bank nifty का जो भी चार्ट लगाया हुआ है वो स्पॉट का वीकली चार्ट लगाया हुआ है। पहले हम लोग वीकली चार्ट का एनालिसिस करेंगे, फिर डेली चार्ट का और फिर इंट्राडे चार्ट का। वीकली चार्ट में हम लोग देखेंगे कि मार्केट का सेंटीमेंट हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। डेली चार्ट में हम लोग देखेंगे कि मार्केट का ट्रेंड कौन सा चल रहा है और इंट्राडे चार्ट में हम लोग देखेंगे कि कहाँ पे हमें एंट्री और एग्जिट के पॉइंट लेना है। ये सब के पीछे का मैं लॉजिक आपको एक्सप्लेन करूंगा। जब आपको ये साइकोलॉजिकल रीज़न पता चलेगा तो नेक्स्ट टाइम आप खुद एक एनालिस्ट बन पाओगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वीकली चार्ट का सेंटीमेंट एनालिसिस ही। यहाँ पे जो स्ट्रक्चर बन चुका है, बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि ये एक शूटिंग स्टार स्ट्रक्चर बन चुका है। मैं शूटिंग स्टार का आपको क्राइटेरिया बता देता हूँ। सबसे पहला क्राइटेरिया रहता है कि शूटिंग स्टार में प्रीवियस अप ट्रेंड होना चाहिए। सेकंड क्राइटेरिया ये रहता है कि ये जो अप ट्रेंड बन चुका है इसके एंड में इस तरीके का स्ट्रक्चर बनना चाहिए जिसका ऊपर का शेडो जो है और रियल बॉडी जो है वो रियल बॉडी मान लो कि एक्स डिस्टेंस वाला है तो ऊपर का शेडो टू एक्स डिस्टेंस वाला होना चाहिए और नीचे की साइड में एकदम मिनिमम या फिर ये जो एक्स डिस्टेंस है उससे टेन परसेंट से भी लेस लोअर शेडो होना चाहिए। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पे अप ट्रेंड का क्राइटेरिया फुलफिल हो रहा है। सेकंड क्राइटेरिया जो है वो रियल बॉडी अगर हम लोग एक्स डिस्टेंस का मानते हैं तो टू एक्स ऊपर का जो बॉडी है वो टू एक्स यहाँ पर आ रहा है, ऊपर का जो शेडो है जो। और नीचे के शेडो को अगर देखेंगे तो नीचे का शेडो लिटिल बिट बड़ा आ रहा है। तो ये हमें इंडिकेट करता है कि यहाँ पे निगेटिवनेस जो है वो निगेटिवनेस एकदम स्ट्रांग नहीं है, एकदम पैनिक नहीं है। यहाँ पे हल्के हल्के बायर की एंट्री हो रही है और ये जो जोन यहाँ पर बन चुका है इस जोन में मार्केट में कंफ्यूजन बना रहेगा। ये आने वाले एक डेली के वीडियो में, डेली के पार्ट में मैं आपको बता दूंगा कि ये कंफ्यूजन क्यों बना रहेगा। तो ये इस, इस वीडियो, इस एनालिसिस से हमें ये पता चलता है कि ये शूटिंग स्टार क्लासिकल नहीं है, वेरिएशन में आप इसको मान सकते हैं, लेकिन हम लोग नहीं मानेंगे। हम लोग प्योरली मार्केट जो हमें इन्फॉर्मेशन दे रहा है उस इन्फॉर्मेशन को इंटरप्रेट करने की कोशिश करेंगे। तो पहली बात, पिछले दस वीक से अगर हम लोग देखेंगे तो पिछले दस वीक से मार्केट में क्या हो रहा है, market series of higher highs लगाते जा रहा है, सीरीज ऑफ हायर लोज लगाते जा रहा है और सीरीज ऑफ हायर क्लोज लगाते जा रहा है। इसका मतलब मार्केट में clearish bull clear cut bullish trend यहाँ पर बन चुका था। लेकिन अभी ये वाला जो वीक है, ये वाले वीक ने मार्केट ने हायर हाई लगाया, लेकिन इसका जो क्लोजिंग आ चुका है वो लोअर क्लोजिंग हम लोगों को यहाँ पे मिल चुका है। तो मतलब मार्केट में जो अप ट्रेंड बना हुआ था ये अप ट्रेंड अभी मार्केट में नहीं है। मार्केट में दोबारा अप ट्रेंड कब रिज्यूम होगा, यहाँ पर जो कैंडल बन चुका है इस वीक का, इस हाई को ऊपर की तरफ मार्केट ब्रेक करेगा तो दोबारा मार्केट अप ट्रेंड रिज्यूम होगा। अभी मार्केट में अप ट्रेंड नहीं है तो क्या मार्केट में down trend continue, down trend develop हो जाएगा क्या? इसको समझने के लिए हमें डेली चार्ट के ऊपर जाना पड़ेगा। एक बात कंफर्म हो गई, मार्केट में अप ट्रेंड नहीं है।
अभी मैं जब भी ट्रेड करता हूँ, मैं क्या करता हूँ, bank nifty और nifty के चार्ट को मैं सिंक करने की कोशिश करता हूँ। कल के वीडियो में मैंने यहाँ पर क्लियर कट आपको बता दिया है कि bank nifty के बजाय nifty में जो है वो डाउन ट्रेंड ज़्यादा है, मतलब nifty में निगेटिव सेंटीमेंट ज़्यादा डेवलप हो चुका है और nifty में एक क्लासिकल शूटिंग स्टार पैटर्न भी डेवलप हो चुका है। लेकिन bank nifty में अगर हम लोग देखेंगे तो निगेटिवनेस अभी भी फिलहाल उतना डेवलप नहीं हो चुका है जितना nifty में हो चुका है। अभी यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि इंट्राडे में कौन से लेवल के ऊपर हमें बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। अभी हमें वीकली चार्ट से कंफर्म हो गया है कि मार्केट में अप ट्रेंड नहीं है। अभी डेली चार्ट का अगर हम लोग एनालिसिस करते हैं तो डेली चार्ट के एनालिसिस में अगर आप देखोगे तो मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है और फ्राइडे के दिन जो कैंडल बनाया वो दोजी कैंडल बनाया हुआ है। दोजी कैंडल का इंडिसीजन ये होता है, पहले बायर आए फिर सेलर आए, लेकिन दोनों में कंफर्मेशन कन्विक्शन न होने के कारण मार्केट ने यहाँ पर ओपनिंग के करीब ही क्लोजिंग दे दिया है। तो मार्केट में इनडिसीजन का फेज जो है वो इनडिसीजन का फेज यहाँ पर बन चुका है। अगर आप इस वाले जोन को देखते हो जो नीचे की साइड में बयालीस हज़ार नौ सौ साठ से लेकर ऊपर की साइड में तिरालीस हज़ार तीन सौ चालीस तक बन चुका है, ये कंप्लीटली रेंज बाउंड जोन यहाँ पर मार्केट में डेवलप हो चुका है। मार्केट ने यहाँ पे बहुत टाइम स्पेंड किया हुआ है और दोबारा मार्केट का क्लोज यहाँ पर मिल चुका है, मतलब मार्केट दोबारा एक रेंज बाउंड जोन में आ चुका है। मार्केट में अगर डाउन साइड का मोमेंटम दिखाना है तो मार्केट को यहाँ पे कुछ और दिन टाइम स्पेंड करना पड़ेगा और फिर उसके बाद नीचे की साइड में 42,960 का लेवल ब्रेक हो जाएगा तो मार्केट में डेली चार्ट के ऊपर डाउन ट्रेंड कंफर्म हो जाएगा। उस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, 43,000 का जो पुट है वो 43,000 के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। आइडियली हमारा जो स्टॉप लॉस रहेगा वो इस लेवल के ऊपर का स्टॉप लॉस हम लोग लगा देंगे और नीचे की साइड में हमारा टारगेट जो निकल के आ रहा है वो टारगेट 42,800 के करीब का निकल के आ रहा है। मतलब यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस जो रहेगा वो अप्रॉक्सीमेटली 60 से 70 पॉइंट का रहेगा और नीचे की साइड में टारगेट जो निकल के आ रहा है वो ऑलमोस्ट 200 पॉइंट का टारगेट निकल के आ रहा है। अगर हम लोग risk reward point of view से देखेंगे तो हम लोगों को यहाँ पे वन एस टू थ्री वाला रिस्क रिवॉर्ड रेशो का ट्रेड भी देखने को मिल सकता है। अभी फिलहाल के लिए मैं इमीडिएट बाइंग के लिए यहाँ पे नहीं सोचूंगा, क्योंकि अगर बाइंग को मार्केट में जाना है तो मार्केट को यहाँ पे इस तरीके का प्राइस एक्शन पैटर्न बनाना पड़ेगा जिसमें हम लोगों को दिख जाएगा कि मार्केट जो है वो हायर लोज बनाने की कोशिश कर रहा है। जब भी मार्केट हायर लोज बनाता है तो इसका मतलब नीचे की साइड पे बायर लोग मार्केट में इंटरेस्टेड रहते हैं। जैसे ही मार्केट में गिरावट होती है दोबारा मार्केट को वो ऊपर लेके जाने की कोशिश करते हैं। अभी यहाँ पे इंट्राडे चार्ट में हम लोगों को देखना पड़ेगा कि बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मंडे के दिन कौन से लेवल के ऊपर आ सकती है। अभी आपके सामने मैंने 15 मिनट का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मॉर्निंग के फर्स्ट कैंडल में 15 मिनट के कैंडल ने बायर ने यहाँ पर ताकत आजमाइश की, लेकिन दोबारा मार्केट नीचे आ चुका है और दोबारा मार्केट नीचे आने के बाद मार्केट ने एक अच्छे लेवल के ऊपर क्लोजिंग यहाँ पर दे दिया है।
वो उसमें मार्केट में अभी निगेटिव सेंटीमेंट कब डेवलप हो सकता है, ये समझने के लिए हमें इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल ड्रॉ करने पड़ेंगे। अभी आपके सामने मैंने जो लेवल ड्रॉ किया हुआ है ये ऑलरेडी हमें वीकली और डेली चार्ट के ऊपर मिले हुए लेवल है। हम लोगों के लिए इंट्राडे चार्ट के ऊपर एक लेवल निकल के आ रहा है। इस लेवल को मैं आपके सामने यहाँ पर मार्क कर रहा हूँ। जब भी हम लोग लेवल निकालते हैं तो हम लोगों को ऐसे पॉइंट के ऊपर लेवल को ड्रॉ करना रहता है कि जहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा टच हम लोगों को मिल सके। इस लेवल को अगर आप देखोगे तो मार्केट ने इस लेवल को ऑलमोस्ट तीन बार टच किया हुआ है। अगर मंडे के दिन मार्केट थोड़ा सा फ्लैट, थोड़ा सा गैप अप या थोड़ा सा गैप डाउन खुलता है और फिर नीचे की साइड में 43,109 के लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो उस केस में हम लोग 43,100 का जो पुट है वो 100 के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। इसमें हम लोगों को जो स्टॉप लॉस रहेगा वो स्टॉप लॉस 40 से 50 पॉइंट का ही रखना पड़ेगा। जनरली इतने कम स्टॉप लॉस के साथ हमें बहुत ही कम ट्रेड मिलते हैं, लेकिन इस केस में अगर आप देखोगे तो नीचे की साइड में टारगेट जो निकल के आ रहा है वो 43,960 का यहाँ पे टारगेट निकल के आ रहा है। मतलब अपना टारगेट भी इस केस में छोटा होने वाला है। ये जो लेवल है यह हम लोगों को हायर टाइम फ्रेम से मिला हुआ लेवल है, तो इसका इंपॉर्टेंस कम नहीं होता। मार्केट अगर इस लेवल के नीचे सस्टेन हो जाता है तो उस केस में क्या हो जाएगा, 43,000 के ऊपर के जितने भी स्ट्राइक प्राइस रहेंगे ये सभी स्ट्राइक प्राइस के ऊपर जितने भी लोगों ने बाय के पोजीशन बनाए रहेंगे वो सब लोग यहाँ पर ट्रैप हो जाएंगे और उनकी वजह से शॉर्ट कवरिंग का एक डाउन साइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। अगर इस तरीके का सिनेरियो डेवलप हो जाता है तो मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है। अगर मार्केट जो है वो मार्केट डायरेक्टली गैप डाउन के साथ खुलता है तो गैप डाउन के साथ खुलने के बाद ट्रेड करने के लिए मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड रहूँगा। मार्केट अगर इस लेवल के नीचे भी खुलता है और ऊपर दोबारा मार्केट 43,109 के लेवल तक आ जाता है तो उस केस में यहाँ पे कोई शूटिंग स्टार जैसा कैंडल बनाता है या फिर इस तरीके का प्राइस एक्शन का पैटर्न बनाता है तो उस केस में हम लोग 43,100 का जो पुट है उसको यहाँ पर बाय कर सकते हैं। बाय करने के बाद आइडियली हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा वो यहाँ पे जो भी कुछ हाई लगा रहेगा इसके ऊपर का स्टॉप लॉस लगा देंगे और ओपनिंग का जो प्राइस रहेगा ये ओपनिंग का प्राइस हमारा यहाँ पे पहला टारगेट निकल के आ रहा है। इस केस में मार्केट में हम लोगों को ज़्यादा प्रोबेबिलिटी वाला ट्रेड मिलेगा तो ये सिनेरियो मेरे लिए सबसे बेस्ट रहेगा। मार्केट अगर डायरेक्टली गैप अप के साथ खुलता है तो गैप अप के साथ खुलने के बाद मैं यहाँ पर कोई भी ट्रेड लेने के लिए इंटरेस्टेड नहीं रहूँगा। फिर मैं वेट एंड वॉच मोड में रहना प्रेफर करूँगा, क्योंकि गैप अप के साथ खुलने के बाद यहाँ पर कंफर्म नहीं हो जाएगा कि यहाँ पर मार्केट में बायर आ सकते हैं या सेलर आ सकते हैं। तो गैप अप के साथ ट्रेड मिलने पर मैं इंटरेस्टेड नहीं रहूँगा ट्रेड करने के लिए। मेरे लिए सबसे बढ़िया ट्रेड गैप अप के बाद कौन सा रहेगा, तो ये 43,500 के करीब अगर मार्केट सस्टेन हो जाता है तो उसके बाद मैं यहाँ पे सोचने की कोशिश करूँगा, लेकिन इमीडिएटली गैप अप के बाद मैं कोई भी कल ट्रेड नहीं लेने वाला। मार्केट अगर 500 के लेवल के करीब सस्टेन हो जाता है तो उसके बाद हम लोग यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट का डेटा चेक करेंगे, कॉल की साइड में भी और पुट की साइड में भी, और फिर वहाँ से हमें आइडिया मिल जाएगा कि मार्केट कौन सा डायरेक्शन पकड़ सकता है। और बहुत ही बड़े गैप अप के साथ, मतलब 300 पॉइंट से ज़्यादा अगर गैप अप खुलता है तो उस केस में भी मैं नो ट्रेड के ऊपर रहना प्रेफर करूँगा। और फिर आफ्टरनून सेशन में हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर कौन सा ट्रेड अपने लिए मिल रहा है। मैंने इन्हें ऑलरेडी nifty का एनालिसिस करके आपके दूसरे वीडियो में डाल दिया है, जिसका लिंक वीडियो के नीचे आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। ये वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए, अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.